Hello friends, welcome back at my YouTube channel. तो आज डेट है 24 सितंबर और LT grade selected candidates जो कि बहुत दिनों से वेट कर रहे थे विज्ञापन का कि कब choice filling का विज्ञापन जारी होगा, तो सभी का इंतज़ार अब ख़त्म हो गया है और बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है इस दिन का। सभी लोग वेट कर रहे थे, बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। तो सबसे पहले सभी LT grade selected candidates को बहुत बहुत बधाइयाँ। तो चलिए देख लेते हैं क्या है कंप्लीट न्यूज़। पत्र सूचना शाखा सूचना एवं जनसंपर्क विभाग उत्तर प्रदेश, राजकीय माध्यमिक विद्यालयों हेतु लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश प्रयागराज से चयनित सहायक अध्यापकों की ऑनलाइन माध्यम से की जाएगी नियुक्ति पदस्थापना। अभ्यर्थी website H T T P S dot S E C E D U online posting dot U P dot government dot in पर कर सकते हैं अपना आवेदन। वेबसाइट पर कल दिनांक 25 सितंबर से अभ्यर्थी देख सकेंगे दिशा निर्देशों, आवेदन की विधि एवं रिक्तियों का विवरण। तो कल से सभी रिक्तियां भी दिख जाएंगी। चयनित अभ्यर्थियों द्वारा वरीयता क्रम में स्थित विद्यालयों के विकल्प का आवेदन 28 सितंबर से 8 अक्टूबर के मध्य देना होगा। 16 अक्टूबर को ऑनलाइन नियुक्ति पत्र पदस्थापना आदेश किया जाएगा निर्गत। दिव्यांग श्रेणी के अभ्यर्थियों को दी जाएगी वरीयता। लखनऊ से जारी हुआ लेटर दिनांक 24 सितंबर 2020। उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा ने बताया कि माध्यमिक शिक्षा विभाग के इतिहास में प्रथम बार प्रदेश सरकार की मंशा के अनुरूप पारदर्शी ऑनलाइन नियुक्ति पदस्थापना प्रक्रिया अपनाते हुए लोक सेवा आयोग से चयनित सहायक अध्यापकों के पदों पर अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र एनआईसी के माध्यम से विकसित सॉफ्टवेयर के माध्यम से किया जाएगा। इसमें अभ्यर्थी घर बैठे website H T T P S dot S E C E D U online posting dot U P dot G O V dot in पर अपना आवेदन कर सकता है तथा वेबसाइट में दर्शाए गए रिक्त पदों से अपने पसंद के विद्यालय का चयन कर सकता है। वेबसाइट कल दिनांक 25 सितंबर 2020 से प्रारंभ हो जाएगी, जिससे अभ्यर्थी दिशा निर्देशों, आवेदन की विधि एवं रिक्तियों का विवरण देख सकेंगे। चयनित अभ्यर्थियों द्वारा वरीयता क्रम में स्थित विद्यालयों के विकल्प का आवेदन 28 सितंबर से 8 अक्टूबर के मध्य देना होगा। 12 अक्टूबर 2020 तक अभ्यर्थियों द्वारा वरीयता क्रम का लाभ प्राप्त करने हेतु अपलोड किए गए प्रमाण पत्रों का सत्यापन करते हुए 16 अक्टूबर 2020 को ऑनलाइन नियुक्ति पत्र पदस्थापना आदेश निर्गत किया जाएगा। 16 अक्टूबर को joining letter जो है नियुक्ति पत्र निर्गत कर दिए जाएंगे। उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा ने बताया कि शासन द्वारा तैयार किए गए मानक के अनुरूप अभ्यर्थियों को वरीयता क्रम में आने पर पात्रता श्रेणी में नियुक्ति पत्र निर्गत किया जाएगा। उन्होंने बताया कि अभ्यर्थी अपना नियुक्ति पत्र भी वेबसाइट के माध्यम से डाउनलोड कर सकता है। प्रत्येक चरण में उसके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर तथा ईमेल आईडी पर संदेश भेजने की व्यवस्था की गई है। मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री ने बताया कि लोक सेवा आयोग से चयनित सूची के अनुसार दिव्यांग श्रेणी में चयनित अभ्यर्थियों को पद स्थापन में वरीयता दी जाएगी। इसी प्रकार वह चयनित विवाहित महिला जिनका बच्चा ऑटिस्टिक है ऑटिस्टिक है अथवा 40 प्रतिशत दिव्यांगता है, उनको वरीयता दी जाएगी। जिनके पति पत्नी भारतीय सेना, वायुसेना, नौसेना अथवा केंद्रीय अर्धसैनिक बलों जैसे सीआरपीएफ, आईटीबीपी तथा बीएसएफ में कार्यरत हैं, उनको भी वरीयता दी जाएगी। इसके पश्चात वे चयनित विधवा विधुर जिन्होंने पुनर्विवाह नहीं किया है तथा एकल अभिभावक हैं, सिंगल पेरेंट हैं तथा जिनके ऊपर बच्चों की देखभाल की ज़िम्मेदारी है, उनको भी वरीयता दी जाएगी। इसके अतिरिक्त जिनके पति पत्नी बेसिक, माध्यमिक एवं उच्च शिक्षा के अंतर्गत आने वाले राजकीय तथा सहायता प्राप्त अथवा सहायता प्राप्त विद्यालयों, परिषदीय विद्यालयों, राज्य केंद्रीय विश्वविद्यालयों, महाविद्यालयों, राजकीय अर्धशासकीय सेवा में कार्यरत हैं, उन इनको भी पद स्थापन में वरीयता प्रदान की जाएगी। चयनित अभ्यर्थियों को वरीयता का लाभ देने के लिए सक्षम अधिकारी द्वारा निर्गत प्रमाण पत्र लगाना होगा। यदि अभ्यर्थी द्वारा सक्षम अधिकारी द्वारा निर्गत प्रमाण पत्र नहीं लगाया जाता तथा उसके द्वारा लगाया गया प्रमाण पत्र विभाग द्वारा संतोषजनक न पाए जाने पर अमान्य किया जाता है तो कोई भी वरीयता नहीं दी जाएगी। वरीयता कोटिक्रम के अनुसार पदस्थापन करने के उपरांत शेष रिक्तियों पर अन्य बचे हुए अभ्यर्थियों का पदस्थापन लोक सेवा आयोग की मेरिट के अनुसार किया जाएगा। यह भी ध्यान रखा जाया गया है कि जहाँ अध्यापकों की विशेष आवश्यकता है, जैसे कि महत्वाकांक्षी जनपदों के विद्यालय, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान के विद्यालय एवं जनपद के पंडित दीनदयाल उपाध्याय मॉडल विद्यालयों, वहाँ पर अध्यापकों की तैनाती में वरीयता प्रदान की जा रही है। डॉक्टर दिनेश शर्मा ने बताया कि माध्यमिक शिक्षा विभाग द्वारा शिक्षकों को ऑनलाइन नियुक्ति पदस्थापन प्रक्रिया में पारदर्शिता अपनाते हुए माध्यमिक शिक्षा विभाग के इतिहास में प्रथम बार फोटो युक्त नियुक्ति पत्र निर्गत करने की व्यवस्था की गई है। इस पारदर्शी नियुक्ति प्रक्रिया से अभ्यर्थी अपना नियुक्ति पत्र ऑनलाइन घर बैठे प्राप्त कर सकेंगे तथा अभ्यर्थियों को अनावश्यक रूप से कार्यालयों के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे। ऑनलाइन पदस्थापन की पूरी प्रक्रिया में लोक सेवा आयोग में पंजीकृत मोबाइल नंबर एवं ईमेल आईडी की भूमिका अहम रहेगी। प्रथम बार लॉगिन से लेकर आवेदन पत्र पूर्ण करने तथा विकल्पों को लॉक करने की संपूर्ण प्रक्रिया में लोक सेवा आयोग में दिए गए मोबाइल नंबर एवं ईमेल पर ओटीपी तथा प्रत्येक चरण की सूचना प्राप्त होने के साथ ही नियुक्ति पत्र निर्गत होने का संदेश भी उनके पंजीकृत मोबाइल नंबर एवं ईमेल पर देने की व्यवस्था की गई है। पदस्थापना पदस्थापन की प्रक्रिया संचालित होने पर अभ्यर्थी अपनी जिज्ञासा के समाधान के लिए mobile number six three eight seven two one nine eight five nine प्रातः दस से शाम छः बजे तक एवं ईमेल पर संपर्क कर सकते हैं। लोक सेवा आयोग द्वारा राजकीय माध्यमिक विद्यालयों में सहायक अध्यापक के पदों पर महिला एवं पुरुष संवर्ग के दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों का विज्ञापन किया गया था। इसमें लोक सेवा आयोग द्वारा विभिन्न विषयों के पुरुष संवर्ग में सत्रह सौ बहत्तर तथा महिला संवर्ग में पंद्रह सौ पैंतालीस, कुल तैंतीस सौ सत्रह अभ्यर्थियों की स्पष्ट संस्तुति प्रदान की है। कला विषय का परीक्षा परिणाम लोक सेवा आयोग द्वारा फिलहाल स्थगित कर दिया गया। सामाजिक विज्ञान एवं विषय एवं हिंदी विषय का परीक्षा परिणाम शीघ्र ही प्राप्त होने वाला इन विषयों के अभ्यर्थियों को परीक्षा परिणाम प्राप्त होते ही प्रक्रिया में सम्मिलित कर लिया जाएगा। तो ये है कंप्लीट न्यूज़ और आई होप फ्रेंड्स कि बहुत अच्छा लग रहा होगा सभी एल टी सेलेक्टेड candidates को, क्योंकि बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। तो इसको बहुत ध्यान से पढ़ लें, पूरा समझ लें और बाकी अपडेट पाने के लिए अगर चैनल पर पहली बार है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि पूरा अपडेट आपको मिलता रहेगा मेरे चैनल पर। So thanks for watching, will meet you again with next update. Till then take care, thank you, bye bye and all the best.